रतन टाटा का 86 साल की उम्र में निधन हो गया उन्होंने बुधवार्दे रात करीब 11 बचे अपनी अंदिन सासे लिए वे मुंबई के व्रीच कैंडी अस्पिताल की इंटेंसिफ केर यूनिट आईसियू में भड़ती थे और उम्र संबंधी बीमारियों से चूच रहे थे बीती रात उनकी आखें बंध हो गई और वे कहरी निध में चले गए रतन टाटा के निधन की खबर से हर कोई स्थब्ध है राजनीतिक जगत से लेकर बिजनिस टाइकून और फिल्म इंडस्ट्री तक हस्तियां अपने अपने तरीके से देश के रतन को श्रत धांजली दे रही है पियमोदी ने रतन टाटा के साथ अपनी तस्वीर शेयर की और सम्वीत नाव्यक्त की उन्होंने लिखा श्री रतन टाटा जी एक दूरदर्शी बिजनिस लीडर तयालू आत्मा और एक असाधारन इंसान थे उन्होंने भारत के सबसे पुरानी और सबसे प्रतिष्ठत व्यापारी घरानों में से एक को स्थर नित्रत्व प्रदान किया साथ ही उनका योगदान बोर्ड रूम से कहीं आगे तक गया अपनी विनम्रता, द्यालूता और हमारे समाज को बहतर बनाने के प्रती अटूट प्रतिबद्धता के कारण उन्होंने खुद को कई लोगों का प्रिवे बना लिया कॉंग्रिस नीता राहुल गांधी ने एक्स प्लैटफॉर्म पर शोक व्यक्त किया उन्होंने लिखा रतन टाटा दूर्द्रिष्टी वाले गत्ती थे उन्होंने व्यापार और परुपकार दोनों पर अमिट छाप छोड़ी है उनके परिवार और टाटा समुदाई के प्रती मेरी समवेतनाई महराष्टर के सीम एकनाश्रिंदे और डिप्टी सीम देविंद्र फर्णवीस मुंबई स्थित ब्रीच कैंडी अस्पिताल पहुँचे दोनों ने ताओं ने मीडिया के साथ बातचीत करते हुए रतन टाटा के साथ बिताये उनके पलों को साजहा किया और दुख साहिर किया एक अनमोल रतन कहते है वो रहा नहीं यह भारत का कोहिनूर फरपला भारत का कोहिनूर रहा नहीं हमसे बिचड़ गया है ऐसा मैं कहूंगा और रतन टाटा जी हमारे में नहीं रहे यह बहुती बेदना दाई दुखत लटना है हमारे लिए पुरे देश के लिए पुरे देश का एक अभिमान था हमारे महाराष्ट का भी अभिमान था एक इतने बड़े ओदे पर पहुँचने के बाद इतना सीधा साधा रहना जमेन से जुड़ा रहना ये बहुत कठीन काम हो करते थे मैं जब मुख्यमंत्री बनने के बाद पहले उनके घर गया था तब मैंने उनको देखा मेरे से जो बात किया उनोंने जो इतनी इतना व्यक्तिमत पो जो है उनका डाउन वर्थ एक सिधा साधा रहना मराटी में हम कहते है साधी रहनी उच्च विचार सर गया और लाखों लोगों को उनोंने उद्ध्योजग बनाया उनकी इंडस्री बहुत पुरानी है और ऐसे ठाटा कंपनी के वो सर्वे सर्वा थे और आज मैं यही कहूँगा कि उनको देखकर लोगों में उर्जा आती थी प्रेवना आती थी और वो हमारे महाराष्ट और हमारे भारत देश का अभिमान है स्वाभिमान है उन्हें हमारे सरकार ने उद्ध्योगरत्न पुरसकार उनको कई पुरसकार मिले पदमस्री पदमविशन और जो भी पुरसकार उन्हें मिले उनको देने से उस पुरसकार की चाही बढ़ दे ऐसे उनका करतुत वो था और लाकों करोडों लोगों को खुद के पैरों पे खड़ा करने का काम उन्हें ने किया है सिर्क उद्जोजक नहीं तो एक देश सेवा देश भक्ती से प्रेरित वो ये व्यक्ति मत्वते ऐसा इनसान होना दुबारा मिलना ये मुम्किन नहीं है मुश्कील है और इसलिए मैं उनको महाराश्य सरकार की ओर से और महाराश्य की तमाम साड़े बरा करोड़े चंता की ओर से भाव भेनी सरदान जले अर्पित करता हूँ उनका आदर्श लेकर आगे बढ़ना उनके आदर्शों पर चलना यही उनके लिए सच्ची सरदान जले साबित हो सकती है रतन टाटा जी ये एक बहुत ही सफल उब्योग पती तो थे ही लेकिन उससे भी बड़े व्यक्ति के रूप में हम उनको देखते हैं क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने देश के लिए और समाज के लिए काम किया है उन्होंने केवल सफल उद्योग नहीं खड़े किये एक विश्वा सर्ता कड़ी की एक ऐसा ब्रैंड खड़ा किया जिसने हमारे देश को एक ब्लोबल इमेज दी और उसके साथ-साथ अपनी संपत्ती को टाटा ट्रस्ट में विलीन करते हुए उन्होंने इस विश्वस्त विवस्ता से ट्रस्ट से जिस प्रकार के फिलेंट्रोफिक काम उन्होंने किये है चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो चिकित्सा के क्षेत्र में हो रिसर्ज के क्षेत्र में हो बुनियादी क्षेत्र में हो समाज और देश के उप्योगी जो कारिया उन्होंने टाटा ट्रस्ट के मैं ऐसा मानता हूँ कि जितने महतुपुर्ण उनके उद्योग है उतने महतुपुर्ण ये कारे भी है इसलिए एक बहुत बड़े मन का विक्ति आज हमारे बीच से चला गया है देश के लिए ये बहुत बड़ा नुकसान है बिजनिस टाइकोन मुकेश अंबानी भी ब्रीश कैंडी हॉस्पिटल पहुँची उन्होंने अस्पिताल पहुँच कर देश के कोहिनूर को श्रत्था अंजली दी गूगल के CEO सुन्दर पिचाई नी रतन टाटा के साथ अपनी आखरी मुलाकात को याद करते हुए लिखा गूगल में रतन टाटा के साथ मेरी आखरी मुलाकात में हमने वैमो की प्रगति के बारे में बात की और उनका दृष्टी कौन सुनना प्रेना दायक था वो एक असाधारन व्यवसाय और परोपकारी विरासत छोड़ गए हैं और उन्होंने भारत में आधुनिक व्यवसाय नेत्रतों को सला देने और विक्सत करने में मातपून भूमेकार निभाई है उन्हें भारत को बहतर बनानी की काफी चिंता थी उनके प्रियजनों के प्रती गहरी संबीतनाएं और श्री रतन टाटा जी को शान्ती मिले रतन टाटा की निधन की खबर से फिल्म जगत में भी शोग की लहर है अजय देवकन ने शोग साहर किया दुनिया एक दूरदर्शी के निधन पर शोग मनाती है प्रतन टाटा की विरासत पीडियों को हमीशा प्रेड करती रहेगी भारत और उससे परे उनका योगदान अतुलनी है हम अत्यंत आभारी है आराम करें सर अप्रेस प्रेंगा चोपरा ने एक्स प्लेटफॉर्म पर अपनी पोस्ट की जरीए दुख जाहिर किया उन्होंने लिखा अपनी द्यालुता से आपने लाखों लोगों की जीवन को प्रभावित किया आपके मेत्रतो और उदारता की विरासत पीडियों को प्रेरित करती रहेगी आपने हमारे देश के लिए जो कुछ भी किया उसके प्रती आपके अध्वितिय जुनून और समर्पन के लिए धन्यवाद आप हम सभी के लिए प्रेरना स्रोत रही हैं और आपकी बहुत यादाई की सर